नमस्कार दोस्तों, पिछले तीन सालों में नेचुरल डिजास्टर तीन गुना ज़्यादा तेज़ी से रिकॉर्ड किया गया है, जिसके वजह से हर साल 20 मिलियंस लोगों को अपना घर छोड़ बेघर होना पड़ रहा है। मार्च 2019 साइक्लोन इडाई, जिसके वजह से 1000 लोगों की जान गई साउथर्न अफ्रीका में। इंडिया, पाकिस्तान और यूरोप के देशों में डेडली heat waves की फ्रीक्वेंसी बढ़ गई है और साउथ ईस्ट एशिया में भी भारी बाढ़ देखने मिली है। कनाडा जैसे ठंडे प्लेस पे जहां पे टेम्परेचर माइनस थर्टी वन डिग्री सेल्सियस जाता है, वहां भी heat dome के वजह से टेम्परेचर 50 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच गया था। मैं बात कर रहा हूं climate change यानी जलवायु परिवर्तन के बारे में।
In 2022, India lost 8% of its GDP to climate change, and going forward, it will be worse.
चलिए एक चौंका देने वाले तथ्य से शुरू करते हैं। पिछले 5.5 करोड़ साल में धरती का जो तापमान है वो सिर्फ 5.9 डिग्री सेल्सियस बढ़ा था, लेकिन सन 1800 से लेकर सन 2100 मतलब महज 300 सालों में जो ग्लोबल टेम्परेचर है वो 3 डिग्री सेल्सियस बढ़ने वाला है। अगर आप इन दोनों नंबर्स को ध्यान से देखोगे तो 5.5 करोड़ साल में और 300 साल में एक लाख तिरासी हजार तीन सौ तैंतीस गुना का फर्क है। लेकिन दूसरी तरफ ग्लोबल टेम्परेचर बढ़ने में सिर्फ आधे का फर्क है। जुरासिक एरा के बारे में लगभग सबको ही जानता है कि एक विशाल एस्टेरॉयड आकर हमारे अर्थ से टकराती है, जिसके वजह से धरती से सारे के सारे डायनासोर विलुप्त हो गए। लेकिन यहाँ ध्यान देने वाला बात यह है कि धरती से सारे डायनासोर के विलुप्त होने का जो सबसे बड़ा मुख्य कारण था वो जलवायु में परिवर्तन ही था। और आप यकीन मानिए, धरती से सारे के सारे डायनासोर रातों रात गायब नहीं हुए होंगे। ऐसे ही आज हर रोज 150 से ज्यादा स्पीसीज और 135 से ज्यादा पेड़ पौधे की प्रजाति हमारी धरती से विलुप्त हो रही है। पृथ्वी पर मौजूद 30% से ज्यादा पेड़ पौधे और 30% से ज्यादा जीव जंतु ऑलरेडी विलुप्त होने की कगार पर हैं। आप मान लेते हैं कि आप धरती के सबसे बड़े राक्षस हो, आपको फर्क नहीं पड़ता इन जीव जंतुओं से, इन पेड़ पौधों से, फिर भी हर 4 से 6 इंसान में से एक इंसान मारा जाएगा जलवायु परिवर्तन की वजह से। पिछले 5.5 करोड़ साल में धरती के जलवायु में जो जो परिवर्तन हुआ है, सेम वही बदलाव अब हम अपनी आंखों से देखने वाले हैं। अगर ये इतनी ही बड़ी समस्या है तो हमारे प्रिय वर्ल्ड लीडर्स क्या कर रहे हैं, हम आपको बताएंगे इन वर्ल्ड लीडर्स का दोगलापन भी, लेकिन उसके पहले आपको चार मुख्य बातें जाननी चाहिए। पहला, climate change होता क्या है, दूसरा, climate change होता ही क्यों है, और तीसरा, climate change की वजह से धरती पे क्या-क्या इफेक्ट पड़ेगा, और चौथा और सबसे महत्वपूर्ण बात कि क्या अभी भी हम इस climate change की समस्या को रोक सकते हैं, और रोक भी सकते हैं तो कैसे रोक सकते हैं। climate change का मतलब होता है पृथ्वी की औसत तापमान मतलब ग्लोबल टेम्परेचर और मौसम में लंबे समय के लिए बदलाव, और ये बदलाव नेचुरल है। जैसे जैसे समय बीतता है, सूरज से आने वाले रेडिएशन और ज्वालामुखी विस्फोट से जो गैसेज निकलती हैं उसके वजह से धीरे धीरे हमारे अर्थ का टेम्परेचर इंक्रीज होता है और इस टेम्परेचर के इंक्रीज होने की वजह से जो हमारे मौसम, जो हमारे क्लाइमेट में बदलाव है वो होता है। और ये बदलाव लाखों करोड़ों साल में होता है और ये बदलाव एक इरिवर्सिबल प्रोसेस है। इरिवर्सिबल प्रोसेस मैं आपको ऐसे समझाता हूं कि हम दूध से दही बना सकते हैं, लेकिन वापस दही से हम दूध नहीं बना सकते हैं। सेम वैसे ही अगर एक बार ग्लोबल टेम्परेचर बढ़ जाता है तो हम इसे कम नहीं कर सकते और ना ही इस ग्लोबल टेम्परेचर के बढ़ने की वजह से जो मौसम में बदलाव होगा हम उसे रोक पाएंगे। सन 1800 के पहले ये सारी घटनाएं एकदम नेचुरल तरीके से हो रही थी, लेकिन सन 1800 के बाद जब औद्योगिकरण मतलब इंडस्ट्रियलाइजेशन का समय आया, बड़ी-बड़ी फैक्ट्रियां लगनी शुरू हुई, अरब के देशों से तेल निकलने शुरू हुए, यातायात के नए-नए साधन आने शुरू हुए, मिसाइल और रॉकेट्स बनने शुरू हुए, तब वातावरण में carbon dioxide gas, carbon monoxide gas, chlorofluorocarbon, methane जैसे हानिकारक गैसों की मात्रा बढ़ने लगी, जिन्हें ग्रीन हाउस गैसेस भी बोला जाता है। और ये सारी गैस हमारी पृथ्वी को एक चादर की तरह चारों तरफ से ढक ली है, जिसके वजह से जब सूरज का रेडिएशन हमारे अर्थ पे पड़ता है तो वापस यहां से रिफ्लेक्ट होके स्पेस में जाता है और इस हानिकारक गैस की चादर के वजह से जिस रेडिएशन को वापस स्पेस में चला जाना चाहिए था वो जाता ही नहीं, इन गैसेस से टकराकर वापस ये रेडिएशन हमारे अर्थ पे ही चला आता है, जिसके वजह से पृथ्वी की जो औसत तापमान है वो बढ़ रही है और इसे green house effect भी बोला जाता है। क्लास सेवेंथ एट के ज्योग्राफी के बुक में ये कॉन्सेप्ट आपको मिल जाएगा। इस एनिमेशन से आप समझ सकते हो कि जो धरती का तापमान है वो वक्त के साथ कैसे बदला है। और इस बढ़ती हुई गर्मी के वजह से जो ग्लेशियर्स हैं, जो हमारे बर्फ हैं, वो पिघल रहे हैं। अभी तक ऑलरेडी 12% से ज्यादा ग्लेशियर्स पिघल चुके हैं और ग्लेशियर्स के पिघलने के वजह से अर्थ के रोटेशन पे भी इफेक्ट पड़ता है, जो हमारे टेक्टोनिक्स प्लेट का मूवमेंट है उसमें भी फर्क पड़ता है। और ग्लेशियर्स के पिघलने के वजह से जो समुद्र के पानी का लेवल है वो भी बढ़ रहा है। अभी तक 4 सेंटीमीटर समुद्र का पानी ऑलरेडी इंक्रीज हो चुका है, जिसके वजह से मुंबई जैसे शहर, गोवा जैसे शहर और मालदीव जैसा देश तो निश्चित ही आने वाले फ्यूचर में पानी में डूब जाएगा। और इन ग्लेशियर्स के पिघलने की वजह से न जाने लाखों साल से कितने हानिकारक वायरस और बैक्टीरिया ट्रैप्ड हैं इन बर्फ के चादरों के नीचे। और जब ये ग्लेशियर्स पिघलेंगे, जब ये बर्फ पिघलेगा, तब ये सारे वायरस, सारे बैक्टीरिया वातावरण में आ जाएंगे। और आप यकीन मानो, मेडिकल साइंस के पास उतनी काबिलियत ही नहीं कि आज किसी वायरस का अटैक होता है और हम एंटीडोट बना ले। एक छोटा सा कोरोना वायरस आपको याद ही होगा, जिसके वजह से पूरी दुनिया का अर्थव्यवस्था गड़बड़ हो गया था और हम अभी तक उसके इंपैक्ट से बाहर नहीं निकल पाए हैं। ऐसा ही कुछ हुआ था स्पेनिश फ्लू के वजह से 100 मिलियंस लोग मारे गए। कुछ लोग सोचेंगे कि इस बढ़ती हुई तापमान की वजह से हमारा क्लाइमेट कैसे चेंज हो सकता है। इसे समझाने के लिए हम आपको 4.6 बिलियन ईयर पहले ले चलते हैं, जब हमारी धरती का निर्माण हुआ था। उस वक्त हमारे धरती के जैसे 8 ग्रह थे, लेकिन फिर भी अर्थ पे ही जीवन क्यों हुआ? क्योंकि जो हमारा अर्थ है वो सन के हैबिटेबल जोन में आता है। जो सन की ऊर्जा है वो अर्थ पे जीवन पनपने के लिए उपयुक्त था।
और जीवन के लिए सबसे जो जरूरी होता है वो ऊर्जा। क्या आपको पता है सूरज से जो एनर्जी निकलती है उसका जो सिर्फ दो लखवा भाग है उसी की वजह से हमारे अर्थ पे जीवन संभव हो पाया। किसी भी ग्रह पे उसका क्लाइमेट कैसा होगा, उसका वातावरण कैसे रिएक्ट करेगा, वो निर्भर करता है उस आने वाली ऊर्जा पे। अब समझते हैं इन 300 सालों में जो 3 डिग्री सेल्सियस तापमान बढ़ने वाला है, इसके वजह से हमारे अर्थ के क्लाइमेट में कौन-कौन से बदलाव हो सकते हैं। 2018 कनाडा का एक स्टेट है ब्रिटिश कोलंबिया, उसका एक गांव है लाइटॉन, जहां पे मिनिमम जो टेम्परेचर होती है वो माइनस थर्टी वन डिग्री सेल्सियस होती है और मैक्सिमम जो टेम्परेचर है वो 35 डिग्री सेल्सियस देखा गया है। लेकिन heat dome की वजह से वहां भी 50 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर नापा गया था, जिसके वजह से पूरी गांव ही जल के राख हो गई। heat dome में दरअसल क्या है, जो गर्म हवाएं हैं वो ऊपर की तरफ जाती हैं और ग्रीन हाउस गैस की वजह से वो वापस नीचे की तरफ आ जाती हैं, जिसके वजह से किसी स्पेसिफिक प्लेस का जो टेम्परेचर है, जो तापमान है, वो बहुत ही ज्यादा बढ़ जाता है। आप खुद ही सोच के देखो कि किसी दिन अमेरिका जैसे देश में अचानक से 50 डिग्री सेल्सियस तापमान हो जाए और किसी दिन बिहार जैसे राज्यों में ओले पड़ने लगे, तो आपको क्या लगता है कितने लोग हैं जो जिंदा बच पाएंगे, कितने लोगों की बॉडी उस एक्सट्रीम लेवल की बदलाव को झेल पाएगी। सिर्फ इतना ही नहीं, इन ग्रीन हाउस गैसेज की वजह से जो हमारा ozone Layer है वो धीरे-धीरे टूट रहा है। ozone Layer क्या है, एक पतला ऑक्सीजन का लेयर है जो हमारे अर्थ को सन से आने वाले खतरनाक रेडिएशन से बचाता है। और अगर ये ozone Layer ही ना रहे तो आप यकीन मानो हम इंसान तो छोड़ो, जीव जंतु पेड़ पौधे तो छोड़ो, इस धरती पे फिर कोई प्रजाति पैदा ही नहीं लेगा। इस बढ़ती हुई गर्मी के वजह से जो समुद्र का पानी है वो और ज्यादा गर्म होता है और गर्म होने के बाद वो वापस भाप बनकर मतलब वाटर वेपर के रूप में ऊपर जाता है। और क्या आपको पता है ये जो वाटर वेपर है, ये जो वाष्प है, ये भी अपने आप में एक ग्रीन हाउस गैस ही है। और ये सारी जो घटनाएं हैं वो मल्टीप्लाई में चलता है। जैसे हम वीडियो के शुरू में ही देखे थे कि 30 इयर्स में हमारे अर्थ पे 3 गुना ज्यादा नेचुरल डिजास्टर आ रहे हैं। हम आपको इसको बहुत ही आसान तरीके से समझाते हैं। जो पहला स्टेज होगा वो होगा दो गुने दो चार, और जो सेकंड स्टेज होगा वो होगा चार गुने चार सोलह, जो थर्ड स्टेज होगा वो होगा सोलह गुना सोलह मतलब दो सौ छप्पन, फिर जो फोर्थ स्टेज होगा वो दो सौ छप्पन गुने दो सौ छप्पन। ये सारी घटनाएं ऐसे ही रैपिड तरीके से बढ़ने वाली है और इसकी शुरुआत तो कब की हो चुकी है। फिर आप सोच के देखो आने वाले प्रलय को हम कैसे रोक पाएंगे। और अगर ये इतनी ही बड़ी समस्या है तो हमारे वर्ल्ड लीडर्स क्या कर रहे हैं, खासकर हमारे देश के प्रधानमंत्री मोदी जी क्या कर रहे हैं। हसदेव जैसे जंगल को कटने दे रहे हैं, वो भी किसी स्पेसिफिक कंपनी के फायदे के लिए। हसदेव जंगल की जो कटाई है ये भी एक इलीगल कटाई ही है। 1 अप्रैल 2022 के डाटा के अनुसार हमारे देश में जो कोयला का भंडार है वो इकसठ बिलियन टन है। और हसदेव जंगल काटने के बाद जो हमें कोयला मिलेगा वो सिर्फ 1.5 टन ही होगा। फिर भी हसदेव को काटा गया सिर्फ इसलिए कि जो हसदेव जंगल के नीचे जो कोयला है वो आसानी से मिल जाएगा, कम पैसे लगेंगे निकालने में। फिर आप सोच के देखो ना, क्या ये एक इलीगल कटाई नहीं हुई क्या? क्या सिर्फ एक स्पेसिफिक कंपनी के फायदे के लिए तीन लाख पेड़ों को नहीं काटा गया क्या? हमें तो बताया गया है कि एक पेड़ काटो तो तीन पेड़ लगाओ, और गलती से आपने किसी जंगल से एक पेड़ काट लिया तो आपको छह मंथ की सजा होगी 1927 फॉरेस्ट एक्ट के तहत। और क्या आपको पता है 1927 फॉरेस्ट एक्ट के तहत अगर आप एक पेड़ भी काटते हो या आप एक हजार पेड़ भी काटते हो तो आपको सिर्फ छह मंथ की ही सजा होगी। और मान लेते हैं एक पेड़ काटने की सजा छह मंथ है तो तीन लाख पेड़ों की काटने की सजा कितनी होगी? एक लाख पचास हजार साल। और साथ में उन बेजुबानों का घर उजाड़ने के लिए तो अलग सजा। एक तरफ हमारे मोदी जी जब विदेशों में जाते हैं तो कितना अच्छा भाषण देते हैं, और दूसरी तरफ हसदेव जैसे जंगल को आप कटने दे रहे हो। उत्तराखंड की तबाही कौन भूला? और लाइव एग्जाम्पल मैं बताता हूं, लद्दाख में जो आज प्रोटेस्ट हो रहा है, सोनम वांगचुक जो प्रोटेस्ट कर रहे हैं, क्या उनका मांग सही नहीं है? बिल्कुल ही सही है। क्या आपको पता है लद्दाख जैसे माउंटेन रीजन में जो climate change होता है वो 90% ज्यादा तेजी से होता है। अडानी जैसे लोग और एलोन मस्क जैसे लोग पैसों की खातिर इस धरती को बर्बाद कर रहे हैं। अडानी जैसे लोग और इलॉन मस्क जैसे लोग ही असली राक्षस हैं इस धरती के, और इनसे भी बड़ा राक्षस है तो ये वर्ल्ड लीडर्स। और भारत में खासकर जब पॉपुलेशन कंट्रोल करने की बारी आती है तो मोदी जी दिल्ली में एक स्पीच दे देते हैं कि अगर आप एक बच्चे पैदा करते हो तो आप एक राष्ट्रभक्त हुए।
ये जनसंख्या विस्फोट हमारी आने वाली पीढ़ी के लिए अनेक नए संकट पैदा करता है।
ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ।
प्लीज ये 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 अच्छा नहीं, ये अच्छा।
2015 में पेरिस एग्रीमेंट हुआ, जहां 200 देशों ने मिलकर एग्रीमेंट बनाया कि इस धरती के ग्लोबल टेम्परेचर को 2 डिग्री सेल्सियस से हम कभी ज्यादा होने ही नहीं देंगे, इसे हमेशा 1.5 डिग्री सेल्सियस से नीचे ही रखा जाएगा। लेकिन क्या आपको सच्चाई पता है, नॉर्दर्न कनाडा में यह 2.3 डिग्री सेल्सियस ऑलरेडी पार कर चुका है। अगले सिर्फ 6 सालों में हम 1.5 डिग्री सेल्सियस का जो बैरियर है वो पार कर जाएंगे। अब समझते हैं इसे रोका कैसे जाए। एक वक्त था जब हम पढ़ते थे कि लाइट बल्ब को ऑफ कर दें, एक वक्त था जब हमें बताया जाता था कि रेफ्रिजरेटर का कम से कम इस्तेमाल करें, हमें बोला जाता था कि साइकिल का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करो। और अभी से ये सारी चीज़ें हम करना शुरू भी कर दिए तो आप यकीन मानो इसका इफेक्ट ना के बराबर पड़ने वाला है। शायद हम 20-30 साल पहले ये छोटी-छोटी चीज़ों पे ध्यान दिए होते तो थोड़ा बहुत फर्क भी पड़ता, लेकिन अब जो चेंजेस लाने होंगे वो नेशनल और इंटरनेशनल लेवल पे पॉलिसीज को चेंज करके ही लाया जा सकता है।
जैसे हसदेव जैसे जंगलों को मास लेवल पे पूरी दुनिया में बचाना होगा, खासकर माउंटेन के रीजन में तो माइनिंग्स बिल्कुल नहीं बंद करनी होगी। इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को जबरदस्त लेवल पे बढ़ावा देना होगा और इससे भी बढ़कर carbon tax लगाना होगा। carbon tax को आप ऐसे समझ सकते हो, जिस चीज से सबसे ज्यादा कार्बन निकलता है उस पर सबसे ज्यादा टैक्स। जैसे कोयला जब जलता है तो उससे ग्रीन हाउस गैसें सबसे ज्यादा रिलीज होती हैं, तो ऐसे में कोयला पे जो टैक्स है वो सबसे ज्यादा होना चाहिए। उसके बाद जो फ्यूल है, जो ऑयल है, उस पे टैक्स होना चाहिए। और जो ग्रीन एनर्जी है जिससे कोई ग्रीन हाउस गैसेज नहीं निकलती, उसको टैक्स फ्री करना होगा, जिससे ज्यादा से ज्यादा लोग ग्रीन एनर्जी पे शिफ्ट हो पाए। और ये जो सारी टैक्सेज हैं वो डायरेक्ट कंपनी पे लगानी पड़ेगी जो कोयला निकालती है, जो तेल निकालते हैं, जिससे लोगों पे इसका कोई इफेक्ट ना पड़े। और इससे कहीं बढ़कर हमें इंडिविजुअल लेवल पे पर्सन टू पर्सन जागरूकता फैलानी होगी, लोगों को बतानी होगी कि भैया climate change नाम का भी कुछ चीज़ है जिसके वजह से धरती के 30% से ज़्यादा पेड़ पौधे, 30% से ज़्यादा जीव जंतु और हर 4 से 6 इंसानों में से एक इंसान मरने वाला है। और अगर इसे नहीं रोका गया तो पूरी धरती का विनाश निश्चित है। और अगर आप इतना भी नहीं कर सकते तो इस वीडियो को कम से कम 10 लोगों को फॉरवर्ड करो, उन्हें बताओ बात हमारे फ्यूचर की है, बात हमारी धरती की है, बात हमारे पेड़ पौधों की है, बात हमारे जीवन की है। बहुत बहुत धन्यवाद।